इन दिनों विवाद और ट्रेंड का नाता एक दूसरे से जुड़ा हुआ है जी हाँ जिस विशे पर विवाद हो रहा है वो विशे ट्रेंड में नजर आने लगा है कुछ ऐसी ही विवाद और ट्रेंड की तस्वीर धर्मनगरी काशिश नजर आ रही है जहां इसकी बेहदद और अनोखी तस्वीर दिखाई दे रही है जी हाँ विवादों में चल रहे भगवान हनुमान के बाद अब लोग हनुमान जी को खासा ट्रेंड मिला चुके हैं और इस ट्रेंड के कारण लगातार लकड़ी कारुबार में हनुमान जी की प्रतिमाओं के डिमांड बढ़ती ज लोग बकायदा अपने घरों में सजाने पूजा करने के साथ साथ उपहार में एक दूसरे को देने में भी खासा पसंद कर रहे हैं कारिगरों का कहना है कि इन दिनों हनुमान जी की मुर्तियों की खासा डिमांड है हमें एक्स्ट्रा कारिगरों को लगा करके डिमांड को प डिमांड बहुत ज्यादा है इससे में जिसे के माड़ी हम लोग 5 पीस एक साथ लगाएं तो 5 पीस तयार करने में 2-3 दिन लग जाती है कारीगरों की संख्या बढ़ानी पड़ जाती है और के साथ से जल्दी काम होनी पारे से कारीगर को बढ़ाया जा रहा है हरमांड जोर बढ़ाय closer जा रहा है इससे जुड़े कारोबारी की माने तो उनका कहना है कि ये rendo स्रफ भारत में ही नहीं बलकि विदेशों में भी देखा जा रहा है विदेशों से भी लगाता जमांड आ रही है इसके साथ ही लोग गाड़ी में सजाने से लेकर के घर में सजाने पूजा करने और एक दूसरे को उपहार देने के लिए हनमान जी की प्रतिमा का प्रयोग कर रहा है जब से आपका जितना बजरंग जी के बारे में बात हो रही है तो उस पे इतने दिमांड है लगबग अब क्या है कि सिंगल सिंगल पीस नहीं है अब बल्क में ओर जा रहे हैं अल ओबर इंडिया कुछ बाहर से भी आते हैं जो बल्क में ओर देते हैं मूर्ती है पंच मुखी है फ्लाइंग है घर में छोटे जो कार में हैंगिंग करने के लिए वो फ्लाइंग बनते हैं और बड़े-बड़े मूर्तियां जैसे 5 पिट के मूर्ती पंच मुखी जो कि नहीं दूसरी और धर्मनगरीकाशी में एक अनोखी तस्वीर नजर आ रही है जहां इस तस्वीर में बजरंगबली खासा ट्रेंड में है कैमरे पोज़न मनोच के साथ प्रत्यमत्यवारी एटीवी भारत वारण सी